खंडवा संसदिय सीख से दूसरी बार संसद बनने के बाद पहली बार बागली विधान सभा शेत्र के दौरे पर पहुंचे भाजपा संसद ज्यानेश्वर पाटल का कारे करताओं ने जोरदार स्वागत किया इस दोरान नव निर्वाचत सांसद ने भाजपा कारेकरताओं का आभार जताते हुए विकास में कोई कमी नहीं रहने का आस्वाशुन दिया है देखिए यह रिपोर्ट मद्यप्रदेश की 29 लोगसभा सीटों पर बंपर जीत के बाद भाजपा MP को विकास की नई रफ्तार देने पर जोड दे रही है यही कारण है कि एक दिवसिये दौरे पर खनवा लोगसभा शेत्र के बागली विधान सभा के सीतावन मंडल के उदर नगर पुंजापुरा में आभार व्यक्त करने पहुचे खनवा सांसत ग्यानेश्वर पार्टिल का भाजपा कारेकरताओं के साथ शेत्र की जनता ने भ प्रधान मंत्री मोदी जी को देश की जनता ने तीसरी बार जो जनादेश दिया है तीसरी बार प्रधान मंत्री के पत्पर मानिये जो शकत दी है दिचितरुख से प्रधान मंत्री मोदी जी के प्राद्मिकता आप लोगों दिखाई दी होगी कि सबसे पहले एदी किसी स्थाईल पर सायन होने की है किसान सन्मानिधी का प्यसा डालने का काम प्रणमंद्री मुझी ने करकिया है और तीन करोड गरीबों को जो पक्त की छक्रके मकान देना है वहीं इस मौके पर खंडवा सांसत ज्यानीश्वर पाटल सीतावन मंडल अध्यक्ष शेलीन रगरवाल भाजपत जिला पाध्यक्ष जैप्रकाश शर्मा, पूर्व भाजपत जिला अध्यक्ष महेश दुबे मंडल महमंत्री जतिन रियादव, पूर्व मंडल अध्यक्ष मनोहर सिंग नायक, सरगार सिंग काग, हीरालाल पटेल, लखन सिंग पटेल, लक्षमर सिंग परिहार, जीतू मित्तल, समस्त भारतिय जुनता पार्टी के युवा वरिस्च कारिकरता मौजूद थे ब्यूरो रिपोर्ट, MP News, उदाइनगर